नमस्ते दोस्तों, Learn Shine में आपका स्वागत है। दोस्तों, इटली के सफर की शुरुआत हम रोम से करते हैं। इसके बाद हम जाएंगे वेटिकन सिटी, दुनिया का सबसे छोटा देश और कैथॉलिक ईसाई धर्म का केंद्र। वेटिकन सिटी में आपको सेंट पीटर की विशालकाय वैसिलिका और यहां की अध्भुत वास्तुकला देखने को मिलेगी। यहां आप सेंट पीटर स्कॉयर की खुबसूरती और वेटिकन म्यूजियम की कला और इतिहास की अध्भुत चीजें देख सकते हैं। वेटिकन म्यूजियम में माइकल एंजेलो की प्रसिद्ध पेंटिंग्स और अन्य महान कलाकारों की कृतियां देखने को मिलेंगी। रोम सिर्फ पुरानी इमारतों का ही शहर नहीं है। यहां की आधुनिक वास्तुकला भी देखने लायक है। रोम की नई इमारतें और स्काइलाइन इस शहर की प्रगती और विकास की कहानी कहती है। यहां आप स्पैनिश स्टेप्स पर घूमते हुए इटैलियन आईस्क्रीम का मजा ले सकते हैं और यहां के स्ट्रीट फूड का स्वाद भी छख सकते हैं। रोम का स्ट्रीट फूड अपने आप में एक अनोखा अनुभव है। दोस्ताना लोग आपको बार-बार यहां आने पर मजबूर कर देंगे। रोम की नाइट लाइफ भी बहुत मशूर है। जहां आप दोस्तों के साथ मिलकर पोड़ एंजॉय कर सकते हैं। यहां के रिस्ट्रेंस में इटैलियन कुजीन का स्वाव लेना न नहुली। इटली के सफर में हमारा अगला पड़ाव है वेनिस। एक ऐसा शहर जो पानी पर तैरता हुआ दिखाई देता है। यह शहर अपनी अनोखी बनावट और अद्वितिय संस्कृती के लिए जाना जाता है। वेनिस अपनी नहरों, पुलों और गोंडोला राइट्स के लिए बहुत मश्चूर है। गोंडोला राइट्स आपको शहर के हर कोने तक ले जाती हैं। और आप इस दौरान वेनिस की अद्वितिय वास्तुकला और संस्कृती का आनंद ले सकते हैं। पानी पर तैरते हुए आप शहर की खूपसूरती को एक अलग ही नजर से देख पाएंगे। यहां की नहरें और पुल आपको एक सपनों की दुनिया में ले जाते हैं। जहां हर मोड पर एक नया द्रिश्य आपका इंतजार करता है। वेनिस की सबसे मश्गूर नहर है Grand Canal जो शहर को दो हिस्सों में बाणती है। यह नहर वेनिस की मुख्यधारा है और इसके किनारे पर कई महत्वकून इमारतें स्थित हैं। वेनिस में घूमने लायक बहुत सी जगहें हैं जैसे कि सेंट मार्क स्क्वाइर, डोगे पैलेस, रियाल्टो प्रेज और ब्रिज अप साइस। यह सभी स्थल वेनिस की सम्रिध इतिहास और संस्कृती को दर्शाते हैं। सेंट मार्क स्वाइर वेनिस का दिल है, जहां आप सेंट मार्क बसिलिका, डोगे पैलेस और सेंट मार्क कैंपेनाईल जैसी शांदार इमारतें देख सकते हैं। यह स्थान हमेशा परेटकों से भड़ा रहता है, और यहां की रौनक देखते ही बनती है। वेनिस एक ऐसा शहर है, जो आपको अपनी खुबसूर्ती से मंतमुख्थ कर देगा। यहां की हर गनी, हर नहर और हर इमारत में एक कहानी चुपी है। वेनिस का हर कोना आपको एक नया अनुभव देगा। और आप इस शहर की यादों को हमेशा के लिए अपने दिल में संजो कर रखेंगे। इटली के सफर में हमारा अगला पड़ाव है फ्लोरेंस। एक ऐसा शहर जो कला, इतिहास और संस्कृती का अद्भुत मेल है। फ्लोरेंस को उनर्जागरण योग का जन्मस्थान माना जाता है। फ्लोरेंस में घूमने लायक सबसे मश्रूर जगह है डुओमो जो अपनी भव्यता और फूपसूरती के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। दुओमों के बाद आप उफीद सी गैलरी जा सकते हैं जहां आप मेकलांजेलो, लियोनार्डो डविंची और राफाइल जैसे महान कलाकारों की अध्भुत कलाकृतियां देख सकते हैं। फ्लॉरेंस अपनी कला और संस्कृति के अलावा अपने चमड़े के उत्पादों, स्वादिष्ट खाने और शांदार खरीदारी के लिए भी प्रसिद्ध है। चैप्टर चार. मिलान, फैशन और डिजाइन की राजधानी. मिलान इटली का सबसे बड़ा शहर है और इसे दुनिया के फैशन के सबसे बड़े केंद्रों में से एक माना जाता है। चैप्टर पांच, पिसा, जुका हुआ टावर और उससे भी बहुत कुछ पिसा का लीनिंग टावर यानि जुका हुआ टावर असल में पिसा कैथेड्रल का घंटा घर है। इसकी जुकी हुई बनावर इसे दुनिया की सबसे अनोखी इमारतों में से एक बनाती है। टावर पर चढ़कर आप पिसा शहर का खुबसूरत नजारा देख सकते हैं। पिसा कैथेड्रल भी अपने आप में देखने लायक जगह है। चैप्टर चैप्टर चैए। चैप्टर राट तुसकनी में घूमने का सबसे अच्छा तरीका है कार या स्कूटर की राय पर लेकर। इस तरह आप अपनी मर्जी से इस खुबसूरत जगह को एक्स्प्लोर कर सकते हैं। तुसकनी में घूमने लायक बहुत से खुबसूरत शहर हैं। जैसे कि फ्लॉरेंस, सियना, पीसा और सैंगे मिन्यानों। फ्लॉरेंस अपनी कला, संस्कृती, इतिहास और खुबसूरत इमारतों के लिए प्रसिध है। तुसकनी में आप वाइन टूर भी कर सकते हैं। जहां आप इस क्षेतर के प्रसिध वाइन का स्वाद ले सकते हैं। जैसे कि कोमो, बिलाजियो, वारेनना और मिनाजियो। कोमो अपने एतिहासिक केंद्र, खुबसूरत डूरमों और रेशम उत्पादों के लिए प्रसिध है। बिलाजियो अपने खुबसूरत बगीचों, विला और शांदार नजारों के लिए प्रसिध है। चैप्टर 10 जो पर्याटकों को अपनी और खींचता है। कागलियारी सारडिनिया की राजधानी है, जो अपने इतिहास, संस्कृती, खुबसूरत वास्तुकला और मस्ती भरी नाइट लाइफ के लिए प्रसिध है। यहां के संग्रहाले, चर्च और प्राचीन इमारतें इतिहास प्रेमियों के लिए एक खजाना है। रात में शहर की सडकों पर जीवन का एक नया रंग देखने को मिलता है। अलगेरो अपने कैटलन प्रभाव, खुबसूरत समुद्र तटों और एतिहासिक गेंदर के लिए प्रसिध है। यहां की गलियों में चलते हुए आप कैटलन संस्कृती और वास्तुकला की जलक पा सकते हैं। यहां के समुद्र तटों पर सूरज की किरणे और नीला पानी एक अध्भुत द्रश्य प्रस्तुत करते हैं। अलबिया अपने बंदरगाह, खुबसूरत समुद्र तटों और शानदार नजारों के लिए प्रसिध है। यहां के बंदरगाह पर खड़े होकर, आप समुद्र की विशालता और उसकी सुन्दरता का आनंद ले सकते हैं। अलबिया का शान्थ बातावरण और प्राक्वतिक सुन्दरता इसे एक आदर्श परियतंग स्थल बनाते हैं। साडिनिया में आप डाइविंग, स्नॉपलिंग, हाइकिंग और बोटिंग जैसे बहुत से एडवेंचर स्पोर्ट्स का भी आनंद ले सकते हैं। यहां की साफ और गहरी पानी में डाइविंग करना एक अद्वतिय अनुख़ है। हाइकिंग के शौकीनों के लिए यहां के पहाड और जंगल एक रोमान चक्चुनौती प्रस्तुत करते हैं। बोटिंग के दौरान आप भीट के चारों ओर के अद्वुत द्रिश्यों का आनंद ले सकते हैं। साडिनिया का हर कोना एक नई कहानी कहता है जो इसे एक अविस्मर्णिय यात्रा बनाता है। कि अविस्मर्णिय यात्रा बनाता है।